तो जब Cody Rhodes अब हार ही चुके हैं WrestleMania 39 में, तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यही होगा ना दिमाग में कि भाई ऐसा क्या रीजन है wwe के पास में कि उन्होंने Cody Rhodes को हरा दिया Wrestlemania 39 के अंदर। तो यप, उसी REAL REASON के बारे में बात करेंगे इस वाली वीडियो में। So hello everyone and welcome back to new video. Wrestlemania 39 की नाइट टू एंड हो चुकी है, रोमन कोडी एंड हो चुका है, उसको लेकर वीडियो भी आ गई होगी और वहाँ पे मैंने तुम सभी की फ्रस्ट्रेशन देखी इस पूरी एंडिंग को लेकर। I know बहुत ऐसे कम लोग होंगे जो कि इससे सेटिस्फाई होंगे कि हाँ भाई रोमन जीते हैं। एक्चुअल में वो रोमन फैन है, मैं भी एक रोमन फैन हूँ, बट आज हल्का सा पता नहीं क्यों कोडी के लिए बुरा लग रहा है। लेकिन बात करेंगे चलो REAL REASON के बारे में कि क्यों Cody Rhodes हारे और Roman Reigns ने की championship retain. So without wasting any time let's begin this video. अब देखो, जो नॉर्मल एक जनरल चीज है जो कि मुझे लग रहा है सभी को पता होगी कि जो Roman Reigns है उन्हें अपने 1000 दिन कंप्लीट करने थे एज चैंपियन इन wwe। ये एक सबसे बड़ा मैसिव रीजन है क्यों आज Roman Reigns ने अपनी जो चैंपियनशिप है उसे रिटेन किया एंड जो Cody Rhodes है वो हारते हुए नजर आए। अब देखो, Roman Reigns ऑलरेडी 945 डेज तक पहुंच चुके हैं, 1000 दिन क्रॉस करना उनके लिए एक बहुत मैसिव माइलस्टोन होगा। और अगर आप 945 डेज तक आके रोमन हार जाते तो लगता है ऐसे भाई wwe ने किया क्या एक्चुअल में रोमन के साथ में। तो मैं ये कह सकता हूं कि wwe ने Roman Reigns के 1000 दिन को बचाने के लिए Cody Rhodes का आज का जो WrestleMania का मोमेंट है वो पूरे तरीके से सैक्रिफाइस कर दिया। हाँ, मैं इसे सैक्रिफाइस कहूंगा because अगर कोडी जीते तो उनका पूरा WrestleMania मोमेंट बन जाता, लेकिन रोमन के 1000 दिन सेव करने के लिए wwe को यहां पर हरवाना पड़ा Cody Rhodes को एंड उनका WrestleMania मोमेंट करना पड़ा सैक्रिफाइस। लेकिन साथ ही में तुम्हें ये भी बता दूं, एक और जो बड़ा रीजन आया सामने वो रेसल वुड्स की तरफ से आया। रेसल वुड्स ने एक ट्वीट किया है और रेसल वुड्स जिन लोगों ने पता है एक बहुत अच्छा खासा ट्रस्टेड सोर्स है इन सभी न्यूज एंड रूमर्स को लेकर, उसको स्क्रीनशॉट आप लोग देख पा रहे होगे। वो लिखते हैं Reigns retain it wasn't the time yet, यानी कि रेंस ने अपने चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया है because अभी वो समय नहीं आया है, ऐसा कुछ कहना है रेसल वुड्स का। तो लग रहा है wwe ने भैया एक बहुत लंबे टाइम से आ, कह सकता हूँ प्लान किया था कि Roman Reigns रिटेन करेंगे, Roman Reigns अभी चैंपियनशिप नहीं हारने वाले हैं और मुझे अब दूर दूर तक लिटरली पता नहीं लग रहा है कि रोमन कब टाइटल हारेंगे। यही उम्मीद थी कोडी जीतेंगे, Roman Reigns हारेंगे, फाइनली चीजें एंड होंगी, लेकिन चीजें यहाँ पर कुछ और ही हो गई हैं। रोमन ने रिटेन की है, अब पता नहीं टाइटल रेन और आगे कितनी लंबी जाने वाली। लेकिन इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है शेयर करना कमेंट सेक्शन में। आपके हिसाब से क्या ये चीज जस्टिफाइड थी कि wwe वालों को कोडी का मूवमेंट सेक्रीफाइस करना पड़ा Roman Reigns के 1000 दिन बचाने के लिए? और अब मेरा तो बड़ा सबसे बड़ा सवाल दिमाग में यही है कि अगर कोडी नहीं तो कौन सा इंसान है जो कि एक्चुअल में हराता हुआ नजर आएगा Roman Reigns को। एंड बाय the way, आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को नीचे लाइक कर देना, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी, और हाँ चैनल पर काफी सारी वीडियोस आने वाली हैं। Till then bye bye, take care.